Hi friends, lesson plan diary channel में आपका स्वागत है। आज हम अपना साइंस का नेक्स्ट लेसन प्लान करेंगे जो कि है लेसन प्लान नंबर सिक्स। ये नेक्स्ट चैप्टर है Plant Fibres and Fabrics. तो सिक्स्थ क्लास का लेसन प्लान है, सब्जेक्ट साइंस है। आप चाहे तो डेट अल्टर कर सकते हैं, पीरियड अल्टर कर सकते हैं, टाइम सेम रहेगा क्योंकि यही एनसीईआरटी की गाइडलाइन है। उसके बाद में मैंने ये जनरल एम्स यहाँ पे लिखे हुए हैं, टोटल टेन कुल मिला के मैंने यहाँ पे जनरल एम्स लिखे हुए हैं। आप कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा करने की तो ज़रूरत है ही नहीं क्योंकि टेन मोर देन सफिशिएंट होता है, तो ज़्यादा लिखने की आपको ज़रूरत नहीं है। और आप ये लिख सकते हैं ऐसे लेसन प्लान, जैसे मैंने लिखा हुआ है लेसन प्लान नंबर सिक्स, ये मैंने अपने कैलीग्राफी पेन से लिखा है। तो अगर आप सीखना चाहते हैं तो कैलीग्राफी का जो मेरा यूट्यूब चैनल है उस पर जा सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल करवा दूँगी। ये टोटल टेन जनरल एम्स हमने लिख लिए हैं, ये सेम ही रहेंगे। आप चाहे कोई भी क्लास का लेसन प्लान बनाएंगे, जनरल एम्स ये सेम रहेंगे। स्पेसिफिक एम्स हम लिखेंगे जो चैप्टर से रिलेटेड होंगे। तो सबसे पहले कॉग्निटिव ऑब्जेक्टिव्स, खैर आपको ये ऐसे लिखने की ज़रूरत नहीं है, अगर आपके स्कूल में या कॉलेज में इंस्ट्रक्शन नहीं है तो आप सिंपली नंबर वन नंबर टू यहाँ से डालिएगा अगर नहीं कहा गया, और कहा गया है तो फिर आप इसको एज इट इज़ कॉपी कीजिएगा। टोटल सिक्स हम आपके स्पेसिफिक एम्स हो जाएंगे। उसके बाद में प्रायर नॉलेज कि बच्चों को पहले से कितना पता है, तो वो जानते हैं कि क्लॉथ्स जो होते हैं दे कैन बी ग्रोन, हम उन्हें उगा सक, उनका जो भी मटेरियल होता है बेसिक वो हम उगा सकते हैं, कैन बी ग्रोन। और ये इंट्रोडक्शन है, इंट्रोडक्शन आप प्रायर नॉलेज के बेसिक बेसिस को लेकर ही बनाएंगे। टोटल फाइव क्वेश्चंस हैं। फिर ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट जिसमें हमारा चैप्टर का नाम आ जाएगा। टीचिंग मेथड, आप पीपीटी मेथड भी डाल सकते हैं उसमें, और इसी से रिलेटेड हमारा टीचिंग एड्स भी होंगे। इसके बाद में प्रेजेंटेशन, यही जो पार्ट है इम्पॉर्टेंट होता है क्योंकि हमें इसी को प्रेजेंट करना है, इसी पे बेस्ड हमारे मार्क्स होते हैं। तो ये आप अच्छे से देख लीजिएगा, इसको एज इट इज़ लिखिएगा, बिल्कुल अल्टर मत कीजिएगा। पीडीएफ में डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल करवा दूंगी, तो आप पीडीएफ में जाके चेक कर लीजिएगा। ये नेक्स्ट पेज है प्रेजेंटेशन में, इस तरह से आप यहाँ पे पिक्चर्स भी लगा सकते हैं गिनिंग, स्पाइनिंग या वीविंग के, तो वो और इम्प्रेसिव लगेगा if it is possible. Otherwise तो आपको अल्टीमेटली क्लास में जाके समझाना है और बच्चों को समझ में आना चाहिए, बाकी सब चीज़ें उतनी इंपॉर्टेंट नहीं होती हैं। This is another page of presentation.
इसमें मैंने पूरा चैप्टर अपना कवर कर लिया है बिकॉज फोर्टी मिनट्स के लिए इतना थ्योरी तो होना ही चाहिए। Last page of our presentation and this is the end of presentation. उसके बाद में ब्लैक बोर्ड वर्क, जो भी आपको लगे कि कुछ टफ वर्ड्स हैं, नए वर्ड्स हैं, तो वो आप ब्लैक बोर्ड वर्क में डाल सकते हैं। रिवीजन क्वेश्चन उन्हीं में से जो मैंने अपना प्रेजेंटेशन लिखा हुआ है उसी में से मैं बच्चों से कुछ क्वेश्चंस पूछ लूँगी, देन क्लास में करने के लिए उन्हें कुछ वर्क दूँगी and finally at the end मैं उन्हें होमवर्क दूँगी। और वैसे भी रिवीजन क्वेश्चंस और क्लास वर्क आप अपनी जो चैप्टर की एक्सरसाइज होती है उसी में से देंगे तो बेटर होगा। इससे उनको चैप्टर के पीछे के जो क्वेश्चन आंसर होते हैं वो भी याद हो जाएंगे और आप भी टेस्ट कर पाएंगे कि उन्हें कितना समझ में आ गया है। So this is the end of this lesson plan. अगर आपको लेसन प्लान ठीक लगा हो तो आप चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.